आज की video में मैं आपको चार महीने के बच्चे के बारे में सारी चीज़ें बताऊंगी, क्या-क्या बच्चे के माइलस्टोन होते हैं, क्या-क्या बच्चा कर सकता है और कौन-कौन सी चीज़ें आपको बिल्कुल स्ट्रिक्टली अवॉइड करनी चाहिए। video काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Harshita Verma है और आपका मेरे channel twins my world baby care पे बहुत-बहुत स्वागत है। अगर मैं चार महीने के बच्चे की बात करूं तो बच्चा उस टाइम से पलटना शुरुआत कर देता है, क्योंकि उस टाइम पे उसके गर्दन जो होते हैं काफ़ी स्टेबल हो जाते हैं, बच्चा काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है, जिसकी वजह से वो पलटना स्टार्ट कर देता है। दूसरी माइलस्टोन होती क्या है कि उस टाइम पे जब बच्चा पलटना स्टार्ट कर देता है तो उसी टाइम से आप बच्चे को टमी टाइम भी दे सकते हैं, क्योंकि ये टमी टाइम देना या अलटना पलटना ये बच्चे की एक बहुत ही बेसिक माइलस्टोन है जो कि चौथे मंथ में बच्चा कंप्लीट करता है। तीसरी चीज़ क्या होती है कि बच्चे की जो अगर डाइट की बात की जाए तो बच्चे की जो डाइट होनी चाहिए वो अगर आप फार्मूला फीडिंग दे रही हैं तो आपको डेढ़ सौ से दो सौ एम एल की फीडिंग बच्चा ज़रूर लेता है। उस टाइम पे बच्चे को ये पर्याप्त मात्रा में मिल्क जाना चाहिए। और लेकिन अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं तो एक्सक्लूसिवली आपको ब्रेस्ट फीडिंग कराते रहना है। ये आपको बिल्कुल नहीं सोचना है कि इस टाइम पे बच्चे को सॉलिड फूड दे देती हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसी कम्युनिटी है जो कि चौथे महीने के बाद से ये सोचना स्टार्ट कर देती हैं कि बच्चे को अब सॉलिड फूड देना चाहिए। लेकिन अगर आप पूरी तरह से एक्सक्लूसिवली अगर ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं, बच्चा फार्मूला फीड पे भी है, तो आपको पूरी तरह से बच्चे को सिर्फ और सिर्फ मिल्क ही देना चाहिए। मिल्क के अलावा ना कोई शहद देना चाहिए, ना कोई पानी वगैरह कुछ भी आपको नहीं देना चाहिए। और इस टाइम पे सॉलिड फूड भी आप स्टार्ट बिल्कुल ना करें। चौथी चीज़ क्या होती है कि जब बच्चा को सॉलिड फूड आप देखिएगा कि कब उसको इंट्रोड्यूस करना चाहिए, तो उसकी एक्टिविटीज़ में अगर चेंजेस आ रहे हैं, जैसे कि चार महीने अगर क्रॉस हो जाता है और बच्चा अगर आपकी एक्टिविटीज़ को नोटिस कर रहा है, आपके अगर जब आप भोजन कर रहे हैं और आपको बहुत ध्यान से देख रहा है, तो उस टाइम पे आपको समझ जाना चाहिए कि बच्चे को आप फीडिंग की ज़रूरत है। लेकिन इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं होता है कि चार महीने के बच्चे को आप स्टार्ट कर देंगे, उसको कम से कम छः महीना होने दीजिए, साढ़े पाँच महीने में भी स्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कम से कम चार महीने में आपको ये स्टार्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए, चाहे आपके परिवार में ये चलता हो, लेकिन कोशिश करें, क्योंकि इस टाइम पे जब बच्चे की जो अगर आप सॉलिड फूड देते हैं तो सॉलिड फूड बच्चा पचाने के लायक नहीं होता है। तो उस टाइम पे कोशिश करें कि अगर आप सॉलिड फूड दे भी रहे हैं तो सिर्फ एक चम्मच आपको एक बार में देना है, दैट्स एनफ। एक चम्मच से ज़्यादा आपको चीज़ें नहीं खिलानी है बच्चे को, चाहे वो स्टार्टिंग में, यानी कि जो चीज़ें आप छः से सात महीने के बच्चे को आप खिलाने वाले हैं, वो अगर आप सोचिएगा कि चार महीने के बच्चे को खिलाइए तो एक spoon is more than enough, उससे ज़्यादा आप ट्राई ना करें, क्योंकि बहुत सारे कम्युनिटी में चार महीने के बाद बच्चे को सॉलिड स्टार्ट कर दिया जाता है। लेकिन डॉक्टर की और डब्ल्यू एच ओ की रिकमेंडेशन अगर की बात मानी जाए तो छः महीने के बाद ही बच्चे को सॉलिड फूड स्टार्ट करनी चाहिए।
पांचवी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि बच्चे को इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा वो नोटिस करने लगता है। आसपास की जो चीज़ें होती हैं वो देखने लगता है कि आसपास क्या चीज़ें हो रही हैं, टॉयज़ के साथ खेलना या इनफैक्ट वो अपने टोज़ को भी पकड़ लेता है, जो पैर की अंगूठे होते हैं, उंगलियाँ होती हैं, वो भी पकड़ सकता है, अपने उंगलियों को मुँह में भी लेना स्टार्ट कर सकता है। तो इस तरह की जो एक्टिविटीज़ है आप नोटिस करिएगा तो आपको लगेगा कि ये चार महीने का बच्चा ये बहुत ही ईजिली कैपेबली वो कर पा रहा है। और उस टाइम पे जब बच्चे की थोड़ी थोड़ी सी वोकल अगर स्टार्ट हो रही है, धीरे धीरे वो बोलना स्टार्ट करना चाह रहा है, तो इस टाइम पे उसकी शुरुआत हो सकती है। यानी हल्के फुल्के आपको वोवेल या हल्के फुल्के आपको थोड़ा लयबद्ध जैसा कुछ शब्द आपको सुनाई दे सकता है, ऐसे बा बा गा गा, इस टाइप का थोड़ा वो हमिंग साउंड सा निकालना स्टार्ट कर सकता है। लेकिन इस टाइम पे कोशिश करें कि जितना ज़्यादा आप बच्चे को कन्वर्सेशन करा रहे हैं, जितना ज़्यादा उससे बातें कर रहे हैं, वो धीरे धीरे और भी ज़्यादा क्यूरियस होगा, वो जल्दी जल्दी से बोलना स्टार्ट भी कर सकता है। तो आप बच्चे से जितना ज़्यादा इंटरेक्ट करिएगा, बहुत सारी चीज़ें कलरफुल उसको दिखाइएगा, तो बच्चे को काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटीज़ में मन लगता है, काफ़ी अच्छा फील होता है। और टमी टाइम अगर आप बच्चे को दे रहे हैं तो बच्चे के बॉवल भी क्लियर होते हैं, उसको कोलिक पेन होने की संभावनाएं कम होती हैं। लेकिन माँ कोशिश ये करें कि बच्चे को कोलिक पेन ना हो तो अपने डाइट के ऊपर भी खास ख्याल रखेंगी और बच्चे के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा खास ख्याल रखेंगी, क्योंकि जब बच्चा बहुत सारी चीज़ें अपने मुंह में लगाने लगता है तो खिलौने वगैरह जो अगर गंदे हैं वो भी उनको भी मुंह में लगाना स्टार्ट कर देता है। तो उस टाइम पे माँ थोड़ी सी कॉशियस हो सकती हैं, ध्यान रख सकती हैं कि बच्चा कोई भी गंदी चीज़ें अपने मुँह में ना लगाए। टाइम टू टाइम अपने बच्चे के नेल्स को भी आप ट्रिम करें, क्योंकि नेल्स में भी गंदगी जमा होती है, वो भी बच्चा मुंह में लेना स्टार्ट कर देता है, तो उस टाइम पे भी बच्चे को पेट थोड़ा सा अपसेट हो सकता है। तो कोशिश करें कि बच्चे की जिन जो नेल्स है उसको भी टाइम टू टाइम आप ट्रिम ज़रूर करती रहें। अगर चार महीने के बच्चे की वेट की बात की जाए तो बच्चा छः से सात किलो का होता है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। और उस टाइम पे बच्चा काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाता है, बच्चा गोद में आने जाने के लायक भी हो जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि उसके गर्दन को सपोर्ट की आवश्यकता है, वो बहुत ही ईजिली आपकी गोद वगैरह में भी जा सकता है, लेकिन अगर वो कंफर्टेबल होगा तो। क्योंकि कई बार बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कि क्रैंकी हो जाते हैं, तो क्रैंकी होने का वजह ये भी होता है कि अगर उनकी नींद अच्छी तरह से पूरी नहीं हुई है उसकी वजह से वो चिड़चिड़े या क्रैंकी हो सकते हैं। लेकिन बेसिकली जो बच्चे होते हैं चार महीने के, वो बच्चे रात में भी बहुत ही अच्छे से पीसफुली सोते हैं, यानी कि 10 से 12 घंटे वो एक साथ सो सकते हैं। लेकिन कई बार एक से दो बार भी बच्चा कई बार फीडिंग के लिए उठ सकता है, तो एक बार उठना या दो बार उठना बिल्कुल नॉर्मल है। तो आप इसको इतना ज़्यादा परेशान ना हो, क्योंकि उस टाइम पे बच्चे को रात में मिल्क पीने की आवश्यकता होती है। बच्चे की जो बॉडी होती है लगातार डिमांड करती है और उसको तीन से चार घंटे के अंदर अंदर बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग या फिर फार्मूला फीडिंग आपको ज़रूर कराना चाहिए। उससे भी बच्चे की बॉवल अच्छी होती है, बच्चे का जितना अच्छा पेट भरा रहेगा उतना ही बच्चे की स्लीप डिस्टर्ब नहीं होगी। तो बच्चे की स्लीप के ऊपर भी आपको ध्यान रखना है और बच्चे को जो भी डायपर पहनाते हैं वो चार महीने से आपको बड़ा ही इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा बच्चा थोड़ा सा फ्री महसूस करेगा उसको रैशेस होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा मतलब कम होंगे। तो कोशिश करें कि आप चार महीने के जो बच्चे हैं आपकी इस तरह की अगर चीज़ें कर रहे हैं तो उनकी एक्टिविटीज़ को नोटिस करें, उनको पैम्पर करें, उनको खूब प्यार दें और बहुत सारा प्यार आपके बेबी को मेरे तरफ से भी। अगर ये video की जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World baby care.